देखिए मैंने प्रचार करना तब शुरू किया जब मैं 21 साल का था मैं अब 69 साल का हूँ तो 21 साल का तो मैंने कहा प्रभु से तो मैंने कहा परमेश्वर मुझे के सच में नहीं पता कि मैं क्या उपदिश करना चाहता हूँ या नहीं उब्दिश देना चाहता हूँ क्योंकि मैं नहीं चाहता कि शैतन असली हो मैं वास्तों में उसको तलाश नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मुझे पता था कि जिस शन आप बिमार के लिए प्रात्ना करते हैं मिनिट आप उस तरह से सुसमचर के मंत्री बन जाते हैं जिस तरह से आपके माध्यम से अलोकी प्रावईत होता है यह वास्तिक हो जाएगा यहाँ एक बहुत शक्तिशाली दुनिया है और मैंने कहा कि भगवान मुझे नहीं लगता कि मैं चाहता हूँ कि मुझे कुछ करने दे तुम्हारे लिए और एक तरल की सरलता जिससे तुम ज सामने में तुमसे सच कह रहा हूँ ठीक है क्योंकि इश्वर मुझे जच करेगा अगर मैं हमसे कुछ भी छोड़ता हूँ या मेरे सामने कुछ भी लेता हूँ मैं मैं उठा मैं पूरी तरह से जाग रहा था मैं जाग उठा मैं अपने सामने काले हुड़ वाले इस विशाल प्राणी को देखता हूँ कि वस्तर मैंने उसके चहरे के नाकुनों को नहीं कहा जो काफी लंबे और घुंगराले थे और वो मुझे मालने के लिए मेरे पास आये थे प्रुत्य की आत्मा वास्तों में है इसलिए मैंने प्रियोश्यो को पुकारा और अचानक मैं शौक हो गया मेरे शरीर से केवल आदमिकी माउस मेरे शरीर पर है मैं बैटा हुआ हूँ मेरे पेर अभी भी कमर से अंदर है मैं अब पीछे देखता हूँ मैं कुद को देखता हूँ गती हीन क्या मैं मर गया मैं मुझे नहीं पता स्पश्टर रूप से नहीं जानता मुझे परवा नहीं है बिल्कुल भी क्योंकि मैं जीवित था लेकिन मेरे पीछेवा चीज पूरी तरह से भावहिन मुरुत थी या नहीं इससे कोई फर्क ने पड़ता कि मैं उपर बेटा हूँ और अच्चानक भगवान के सामने एक देवदूत मुझे यहां विचार दे सकता है कि मैं आपको कुछ भी बतरा हूँ जो की नहीं है सच यह फिर और कुछ मैं एक देवदूत उस बड़ी चीज को ले जाता है और उन्हें दिवार की और धकेल देता है और वह देवदूत उस बड़ी आदमी की तुल्ना में थोड़ा था इससे कोई फरक ने पड़ता हाला कि उसने उससे पकड़ रखा था और फिर एक और देवदूत अंदर आता है और ठीक मेरे बगल में खड़ा हो जाता है सुन्दर एंजल जब हम स्वर्ग में पहुचेंगे तो सुने रे बा आप देखेंगे मैं आपको दिखाऊंगा गोरा दिखाने वाला हूं उनके घुंगराली सुने रे बाल चोड़ी सुन्दर आके नीली आके उनके छातिक पर विशाल कंदों के एक बेल थी विशाल कंद यह शायद साथ फुट खड़े थे मुझे नहीं पता कि यह कितने लंबे थे मैं पूरी तरह से विसमे में घुर रहा था कभी किसी को ऐसा नहीं देखा मेरा और वह बस मुझे घुर रहा था उसने शब्द भी नहीं कहा वो मुश्कराया भी नहीं वह बस वही खड़ा था वहां काला वस्तरवाला अभी भी वही था वो एंजल अभी भी वही था जो मेरे रास्तरे में आने और मेरा गला घोटने की कोशिश कर रहा था वहां उस आदमी या उस शैतन को हिला भी नहीं सकता था जो वह था और तिसरा दियोदुत अंदर आता है और कहता है और मेरे सामने सुन्दर एंजल से कहता है उसने उसने माइकल कहा दो बार माइकल कहा उसने कहा कि माइकल माइकल और कोई मुसिबत में है और वहां उससे कहता है इसके साथ यहां अगहिरी आवाज मेरे पास से निकलती है और कहती है तुम उसकी देखबाल करते हो और और दूसरी बार वहां चला गया है मैं अपने शरीर में हालेलुया गाते हुए वापस आ गया हूँ कि अपने वहां चला एक है दुम आ गया है